कैसे हो बच्चों? आज आप लोगों को trigonometry पढ़ाने जा रहा हूँ। बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ध्यान से देखिए और समझिए और इसको लिखिए भी। तो ध्यान से देखिए बच्चों, trigonometry सबसे पहले पढ़ाते हैं। trigonometry का अर्थ क्या है? trigonometry का अर्थ देखिए, trigonometry, ये बच्चों trigonometry जो है तीन शब्दों से तीन शब्दों से बना है। तो इसका अर्थ हम लोग देखते हैं क्या है। ट्राई, दूसरा क्या है गॉन, तीसरा क्या है मेट्रॉन। तो बच्चों ट्राई का अर्थ क्या हो गया? तीन। गॉन का मतलब क्या हो गया बच्चों? भुजा, भुजा, गॉन का मतलब भुजा। और मेट्रॉन बच्चों, मेट्रॉन का अर्थ है माप या मापना, मापना या माप। तो ये जो है बच्चों, ये जो है trigonometry का अर्थ है। ये trigonometry का अर्थ हुआ कि तीन भुजा को मापना, तीन भुजा की माप, ये है trigonometry का अर्थ बच्चों। ये समझ में आया होगा। अब देखिए क्या है कि जो trigonometry जो है, अब हम लोग क्या लेंगे कि एक ट्रायंगल लेंगे, समकोण त्रिभुज, एक सब समकोण त्रिभुज लेते हैं बच्चों। ये हुआ समकोण त्रिभुज। इसका जो है, ये जो इसका जो है, इसको ए मानते हैं, इसको बी, इसको सी, और ये जो है 90 डिग्री है बच्चों, ये है 90 डिग्री, ये 90 डिग्री हो गया बच्चों। और ये जो है ए कोण और सी कोण जो है बच्चों, इसको न्यून कोण कहते हैं बच्चों, न्यून कोण या एक्यूट, न्यून कोण या एक्यूट एंगल, तो ये बात समझ में आया होगा बच्चों। ये है एक्यूट एंगल। तो बच्चों कि हम लोग जो ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो पढ़ेंगे ये किसमें पढ़ेंगे? तो बच्चों ये समकोण त्रिभुज है, तो हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो, जो ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो पढ़ेंगे बच्चों वो किसमें पढ़ेंगे? पढ़ेंगे समकोण त्रिभुज में। और किसके सापेक्ष निकालेंगे? तो न्यून कोण के सापेक्ष हम लोग रेशियो निकालेंगे। न्यून कोण के सापेक्ष बच्चों इसमें रेशियो निकाला जाता है। तो न्यून कोण के सापेक्ष बच्चों ये रेशियो निकाला जाता है और ये समकोण त्रिभुज है। ये बात समझ में आया होगा बच्चों। तो ये जो है और ये जो है न्यून कोण है दोनों, ए और सी क्या है, ये जो है न्यून कोण है, इसी के सापेक्ष यानी इसके सापेक्ष क्या निकालना है बच्चों, इसके सापेक्ष जो है ये जो है अनुपात निकलेगा बच्चों। ये न्यून कोण के सापेक्ष अनुपात निकलेगा। ये बात समझ में आया होगा कि न्यून कोण के सापेक्ष जो है इसका अनुपात हम लोग निकालेंगे। तो इस चैप्टर में यही है। तो ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो जो है बच्चों यही न्यून कोण के सापेक्ष निकालेगा, ए के सापेक्ष या सी के सापेक्ष। अब बी तो 90 डिग्री है। अब जो है बच्चों अब हम लोग जो है इसका जो है क्या है कि देखते हैं क्या क्या हम लोग निकालते हैं रेशियो। जैसे साइन ए निकालेंगे, sine A cos A tan A, उसका उसका जो व्युत्क्रम हो जाएगा कॉसेक ए, उसका कॉस का सेक ए, टेन का कॉट ए, टेन का बच्चों कॉट ए। और सी के सापेक्ष भी हम लोग ले सकते हैं, सी के सापेक्ष भी हम लोग ले सकते हैं। तो क्या हो जाएगा साइन सी, क्या हो जाएगा बच्चों कॉस सी, Tan C, cosec C, sec C, cot C. तो ये बच्चों जो है दोनों एक्यूट एंगल, दोनों न्यून कोण के सापेक्ष ये रेशियो निकलेगा। तो ये बात तो समझ में आया होगा बच्चों कि इस तरह से रेशियो हम लोग को निकालना है इसके सापेक्ष। और ये जो रेशियो है ये एक इम्पोर्टेंट फर्क बताएंगे ट्रिक जिसमें आप बहुत आसानी से याद कर सकते हैं। देखिए तो बच्चों देखिए बहुत अच्छा जो है एक हम लोग पहले एक ट्रायंगल लेते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल। ये देखिए एक राइट एंगल ट्रायंगल, ये राइट एंगल ट्रायंगल है। हम लोग जो है इसको जो है बच्चों ए लेते हैं, ए बी है और ये सी, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। और जो बच्चों ये जो है क्या है, समकोण त्रिभुज है, ये समकोण त्रिभुज है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग देखते हैं कि इसको राइट एंगल ट्रायंगल बोलते हैं अंग्रेजी से, राइट एंगल ट्रायंगल, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों, राइट एंगल ट्रायंगल बोलते हैं इसको, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पर दो एक्यूट एंगल है ए और सी, तो इसके सापेक्ष हम लोग निकालेंगे। देखिए और तो इसमें एक जो ट्रिक है बच्चों, इसका रेशियो को याद रखने के लिए क्या है, लाल, एल ए एल लाल बच्चों, लाल के के ए, लाल कक्का बच्चों। ये बहुत अच्छा ट्रिक है, आप लोग को ये रेशियो याद रखने में बहुत सुविधा होगा। ये देखिए लाल कक्का, लाल कक्का क्या है बच्चों, तो एल से लंब, के से कर्ण, जो है बच्चों, जैसे साइन ए है, साइन ए, तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि कौन इसमें, इस ट्रायंगल में कौन जो है लंब होगा और कौन आधार होगा और कौन कर्ण होगा। तो देखिए ये ए है तो एक का संगत भुजा, ए संगत भुजा हो गया ए का, वो आधार हो गया बच्चों, इसको आधार कहेंगे। जिस एंगल के रेशियो में लेते हैं उसका संगत भुजा आधार होता है बच्चों, ये आधार हो गया, इसको बेस बोलते हैं अंग्रेजी से। और इसके सामने वाला भुजा, और इसके सामने वाला भुजा लंब होता है बच्चों, इसको लंब लिख दिए, इसको परपेंडिकुलर बोलते हैं अंग्रेजी में, परपेंडिकुलर। तो इसको परपेंडिकुलर बच्चों ये हो गया। और जो 90 डिग्री है इसके सामने वाला भुजा हमेशा कर्ण होता है बच्चों, कर्ण होता है, ये कर्ण हो गया, ये हो गया कर्ण। इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं बच्चों, हाइपोटेन्यूज बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हाइपोटेन्यूज बोलते हैं बच्चों इसको। ये बात समझ में आया। तो इस हम लोग ए के सापेक्ष अगर रेशियो निकालेंगे तो वो हाइपोटेन्यूज होगा तो वो तो फिक्स है, और इससे जो संगत है वो बेस होगा। तो देखिए, और ये परपेंडिकुलर होगा, उसको हम पी मान सकते हैं बच्चों, परपेंडिकुलर को पी मान लेते हैं, बेस को जो है बच्चों बी, इसको है बी मान सकते हैं, बी मान लिए, और हाइपोटेन्यूज को एच मान लेते हैं बच्चों, इसको एच मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इसको एच मान लिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए साइन ए, लाल कक्का का यूज करेंगे हम लोग। देखिए अभी लाल कक्का का कैसे यूज करते हैं, लंब बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण और लंब बटे आधार। ये बात समझ में आया बच्चों? तो कितना अच्छा आसान है। देखिए अब हम लोग लिखते हैं, क्या हो जाएगा, लंब बटे कर्ण, लंब क्या है पी, कर्ण एच हो गया, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए अब हम लोग कॉस लेते हैं, कॉस ए लेते हैं, कॉस ए बच्चों क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण, तो बी बाय एच हो गया। अब टेन लेते हैं बच्चों, टेन, टेन का कितना हो जाएगा, लंब बटे आधार, देखिए L by L by A, तो एल कितना हो गया पी बाई बी। तो देखिए कितना आसान तरीका से ये हो गया। और ये तीन हो गया तो इसका व्युत्क्रम अनुपात भी आसान से हो जाएगा बच्चों, कहीं दिक्कत नहीं है। देखिए उसका हम लोग इसे साइन का कोसेक, कोसेक का क्या हो जाएगा बच्चों, साइन का कोसेक, कोसेक का क्या हो जाएगा एच बाई पी, रिवर्स हो जाएगा। तो देखिए यही लिखते हैं कॉसेक ए, कॉसेक ए क्या हो जाएगा बच्चों, एच बाई पी, रिवर्स हो जाएगा उसका, एच बाई पी, कोई दिक्कत नहीं है। कॉस का सेक, सेक ए बच्चों क्या हो जाएगा, एच बाई बी, कोई दिक्कत नहीं है। टेन का बच्चों, टेन का कॉट, कॉट ए क्या हो जाएगा, B by P, B by P बच्चों, तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए कितना आसान से इसको आप याद रख सकते हैं बच्चों, कितना आसान है लाल कक्का का फार्मूला, इससे आप बहुत ही आसानी से, बहुत आसानी से याद रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। देखिए बच्चों ये सवाल क्या है, ये जो है ए बी चौबीस है, बी सी कितना हुआ है सेवन सेंटीमीटर, तो हम लोग क्या निकालना है, ये साइन ये cos A, sine C cos C, ये निकालना है। तो ये सवाल जो है प्रश्नावली एट पॉइंट वन का है एन सी आर टी का। तो इसमें आप देखिए क्या निकालना है, साइन ए और कॉस ए। देखिए एक हम लोग पहले त्रिभुज बनाते हैं, सबसे पहले एक त्रिभुज बनाते हैं बच्चों, ये त्रिभुज है, ये जो है बच्चों एक ये त्रिभुज बनाते हैं नाइन्टी डिग्री, मतलब rightangletriangle, समकोण त्रिभुज हुआ। अब देखिए ये बी है, नाइन्टी डिग्री दिया हुआ है, देखिए ये नाइन्टी डिग्री बी दिया हुआ है, इसको नाइन्टी डिग्री ले लिए। अब जो है इसमें हम लोग किसी को भी ए ले सकते हैं, एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज ले सकते हैं, इधर से भी ए बी सी ले सकते हैं या इधर से भी ए बी सी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लोग जो है जैसे दिया हुआ है तो इधर से हम लोग ले सकते हैं, इधर से भी ले सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, दोनों तरफ से ले सकते हैं, उधर से भी ए बी सी ले सकते हैं क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, चाहे इधर भी ले सकते हैं। तो इसी को ए लेते हैं, मान लीजिए ए ले लिए, इसको बी ए सी, कोई दिक्कत नहीं है, ए बी सी कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए इसमें दिया हुआ है क्या, देखिए इसमें दिया है बच्चों ए बी कितना दिया हुआ है, चौबीस सेंटीमीटर दिया हुआ है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है। और बी सी कितना दिया हुआ है, सेवन सेंटीमीटर दिया है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो और ये जो है बच्चों हम लोग को पहले क्या निकालना है, हाइपोटेन्यूज निकालना है। पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे हम लोग, A C square equal to क्या हो जाएगा, हो जाएगा बच्चों A B square plus B C square, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ए बी का स्क्वायर कितना है, चौबीस का स्क्वायर और उसका हो गया सेवन का स्क्वायर। अब जो है हम लोग चौबीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा बच्चों, देखिए गुना करते हैं, बहुत अच्छा ट्रिकी चीज़ है। चौबीस गुना चौबीस कैसे करते हैं, चार चार सोलह, चार दूना आठ, चार दूना आठ, सोलह सत्रह के साथ हाथ में दो दूना चार एक पाँच, पाँच सौ छिहत्तर बच्चों। तो पाँच सौ छिहत्तर हो गया ये, और ये हो गया सेवन गुना सेवन उनचास, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए अब दोनों को ऐड करते हैं तो कितना हो जाएगा, ऐड करेंगे तो हो जाएगा जो है छः सौ पच्चीस हो जाएगा बच्चों। ये ऐड करके छः सौ पच्चीस हुआ। अब ए सी स्क्वायर बराबर इसका वर्गमूल हो जाएगा, तो ये हो गया बच्चों इसका वर्गमूल ट्वेंटी फाइव हो गया, पच्चीस हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब जो है, अब जो है बच्चों हम लोग इसका निकालते हैं ratio sine A, sine A A के संगत जो है भुजा जो है वो आधार हो जाएगा और सामने वाला लंब हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो sine A, sine A equal to क्या हो जाएगा बच्चों, लंब बटे कर्ण। तो लंब, लंब क्या है साइन के लिए, ए के लिए सामने वाला भुजा सेवन, तो इसका सामने वाला ये है तो सेवन बटे कर्ण पच्चीस, कोई दिक्कत नहीं है। उसी तरह से बच्चों कॉस ए क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण। तो आधार क्या है, आधार है यहाँ पे संगत भुजा, आधार चौबीस हो जाएगा, तो ये चौबीस है संगत तो चौबीस हो जाएगा, चौबीस सेंटीमीटर। तो कॉस ए बराबर चौबीस बटे कर्ण पच्चीस, तो चौबीस बटे पच्चीस निकल गया। अब हम लोग देखते हैं कॉस साइन ये साइन सी का। साइन सी बच्चों तो इसके लिए लंब हो जाएगा उसका सामने वाला भुजा और आधार हो जाएगा संगत भुजा, तो कॉस साइन सी क्या हो जाएगा, लंब बटे कर्ण चौबीस बटे पच्चीस। उसी तरह बच्चों कॉस सी क्या हो जाएगा, आधार, आधार बटे कर्ण, आधार क्या है सेवन, तो इस संगत भुजा ये है तो सेवन बटे पच्चीस, तो ये आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से बच्चों आप लोग को समझ में आया होगा। तो प्रश्नावली एट पॉइंट वन है, आप लोग आगे बनाइए, कोई दिक्कत होगा तो कमेंट में लिखिए और इस पर हम बनाएंगे नेक्स्ट वीडियो, उसमें और सवाल बताएंगे। तो इतना समझ में आया होगा बच्चों। तो चैनल को लाइक कीजिए और पहली बार अगर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बच्चों। तो धन्यवाद।